Smart telecom आपका अपना चैनल। दोस्तों हमारे नए वीडियोस की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। फ्रेंड्स, हमारे पास आज एक J seven double zero F mobile है जिसको हम आज फुल flash करेंगे ओडिन टूल से। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी सैमसंग का मोबाइल आता है तो उसे किस तरह से flash करना है, यहाँ पर इसका पूरा प्रोसीजर बताया जा रहा है। इजी मेथड है और कुछ एरर फ्री है। आप इस वीडियो को पूरा देख लें एंड तक, बिल्कुल भी स्किप ना करें, तो आप किसी भी Samsung Mobile को flash कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, मैं आपको मोबाइल आपको ओपन करके बता रहा हूँ। ये मोबाइल है जिस जिसका प्रॉब्लम ये है कि ये हैंग हो रहा है, यूज़ करने में यूज़र को बहुत ही प्रॉब्लम आ रही है, कस्टमर को। तो इसे हम क्या करेंगे, एक नई फ़ाइल जो कि इसकी टेस्टेड फाइल होगी। ये देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसका मैं मॉडल नंबर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा थोड़ा साफ नज़र नहीं आ रहा है। अबाउट में जाना है दोस्तों। अबाउट में जाने के बाद ये देखिए मॉडल के पास यहाँ पर लिखा है J seven double zero F, जिसे गैलेक्सी जे सेवन भी कहते हैं। तो दोस्तों ये फ्लैशिंग हम इसलिए करते हैं कि मोबाइल स्टक हो जाता है या कुछ फाइल करप्ट हो जाती है जिसकी वजह से मोबाइल हैंग होने लगता है, यूज़ करने में काफ़ी दिक्कत आती है। कभी भी हम कॉल कर रहे हैं या फिर कॉल रिसीव कर रहे हैं तो मोबाइल हैंग हो जाता है, अटक जाता है, रुक जाता है, स्टक हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में हमें ये चाहिए कि हम उसे फुल flash कर लें। तो दोस्तों फुल फ्लैशिंग के लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, इसे सबसे पहले हम पावर ऑफ करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें जब भी हम किसी भी मोबाइल को flash करते हैं तो इसकी सैमसंग की टेस्टेड और original file, original firmware, original stock ROM, जिसे तीनों एक ही चीज़ को कहा जाता है, तो इसकी ओरिजिनल फाइल से हमें flash करना है। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि सैमसंग की किसी भी फाइल को किस तरह से आपको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सैमसंग के मोबाइल को डाउनलोड मोड पे ले जाएंगे। इसके लिए मैं यहाँ पर download JIG यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरा एक हाथ जो है वो वीडियो ले रहा है, कैमरे में बिज़ी है वीडियो लेने में। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए download JIG के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूँगा, वहाँ से देख लें। ये देखिए ये सैमसंग का मोबाइल download JIG लगाने से डाउनलोड मोड पे आ चुका है। तो जैसे ही देख रहे हैं आप, सैमसंग के मोबाइल डाउनलोड मोड पर ही flash होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, ओडिन टूल को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर डिवाइस मैनेजर में जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे मोबाइल हमारा। चलिए मोबाइल को कनेक्ट करते हैं। जैसे हम कनेक्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पर मॉडेम करके आएगा, उसके अंदर आप ये देखिए पॉपअप हो चुका है, ब्लिंक हो चुका है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मॉडेम के अंदर आप देख सकते हैं Samsung mobile U S B driver. ये ये दोस्तों मोबाइल कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर आप कॉम ट्वेल्व में भी देख सकते हैं ओडिन टूल पर। यहाँ पर आपको चार फाइलें डालनी है दोस्तों। सबसे पहली बी एल बूट लोडर की फाइल जो मैंने डी ड्राइव में रखा है सैमसंग जे सेवन, ये देखिए J seven double zero F, इसकी बी एल वाली फाइल मैंने यहाँ पर इसे अपलोड कर दिया है। सेकंड ए पी वाली फाइल, ये देखिए ए पी वाली फाइल भी अपलोड कर देते हैं।
थोड़ा सा टाइम लेता है दोस्तों ये फाइल्स अपडेट होने में, अपलोड होने में, तो थोड़ा सा आप वेट कर लें। जब ये अपलोड हो जाए फिर नेक्स्ट फाइल को अपलोड करेंगे। चलिए यहाँ पर ए पी वाली भी हो चुकी है। चलिए सी पी वाली फाइल को हम अपलोड करते हैं। बहुत ही आसान है दोस्तों, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये देखिए सी पी से सी पी वाली फ़ाइल ले लेते हैं। चलिए इसके बाद एक लास्ट फाइल होती है सी एस सी वाली फ़ाइल। तो चलिए सी एस सी वाली फ़ाइल को लेने के बाद यहाँ पर स्टार्ट बटन दे देंगे। दोस्तों कई मरतबा ऐसा होता है कि सी पी की जगह मॉडम लिखा होता है और ए पी की जगह पी डी ए लिखा होता है, तो आप कंफ्यूज ना हो, वो सेमी फाइल होती है। चलिए यहाँ पर स्टार्ट हमको दे देना है। ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर स्टार्ट दे दिया है और यहाँ पर हमारी फ्लैशिंग शुरू हो चुकी है। दोस्तों ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है, आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हम ज़रूर आपको मोबाइल सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इंजीनियर ज़रूर बनाएंगे। हम ज़रूर आपको कोशिश करेंगे सिखाने की। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए आप और हमेशा खुश रहिए और अच्छे से काम करने की कोशिश कीजिए। थोड़ा सा हार्ड वर्क करिए स्मार्ट वे में और अच्छे लोगों के साथ जुड़े रहिए। अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं तो किसी बेस्ट इंस्टीट्यूट से ज्वाइन कर लें और वहाँ पर आप अच्छे से काम सीखें। दोस्तों इसे मोबाइल में रिपेयरिंग में जो है आपको समझ के काम करना होता है। अगर आप समझ के काम करते हैं तो बहुत ही सरल, बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत ही ईजी वे में आप काम कर सकते हैं। तो दोस्तों <coughs> आप देख रहे हैं फ्लैशिंग जो है अभी हो रहा है। तो जैसे ये सारा मोबाइल फ्लैश हो जाएगा दोस्तों, तो जब हम इसे ऑन करेंगे तो ये बहुत ही ईजी ईजीली वर्क करेगा, बहुत ही स्मूथली वर्क करेगा। ये दोस्तों इस तरह से अगर आप फ्लैश करते हो तो आपको कोई एरर नहीं आएगा, कोई करप्ट नहीं आएगा, बीच में ये कुछ फेल नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों हमने जो इसकी firm ware ली है वो ओरिजिनल और टेस्टेड फाइल ली है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ओरिजिनल और टेस्टेड फाइल कहाँ से डाउनलोड करना है तो इस सब इस वीडियो को आप हंड्रेड लाइक्स दीजिए और हंड्रेड सब्सक्राइबर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, और नीचे कमेंट में लिख के बताइए कि आपको चाहिए अगर सब नए सैमसंग के original tested tested latest file कहाँ से डाउनलोड करनी है, तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में सॉरी कमेंट्स में आप कमेंट करिए, मैं ज़रूर आपको इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा कि कहाँ से हमें टेस्टेड फाइल्स को डाउनलोड करना है ताकि कोई एरर या फिर कोई फ्लैशिंग के दौरान फेल ना हो। तो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें। अगर आप कमेंट करेंगे और हंड्रेड लाइक्स देंगे तभी मैं आपको वो वीडियो अपलोड करूंगा। बहुत ही आसान, बहुत ही एक दो सेकंड के अंदर आपको टेस्टेड फाइल जो है डाउनलोड हो जाती है। ओरिजिनल वाली फ़ाइल जो कि सैमसंग के सर्वर से होती हैं वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। तो आप नीचे ज़रूर कमेंट करें, तभी मैं उसका वीडियो अपलोड करूंगा। और हंड्रेड लाइक ज़रूर दें मेरे वीडियो को। अपने भाई का चैनल है ये, थोड़ा सपोर्ट करो यार, सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो मेरे इस चैनल को, ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो बना के डालूँ आपके लिए।
और भी बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल पर आने वाली है Frp के रिलेटेड, या फिर लावा ओप्पो या फिर माइक्रोमैक्स या फिर लेनोवा के फ़ोन है, उसे किस तरह से रीड करना है, पैटर्न किस तरह से रीड करना है, उसे flash किस तरह से करना है। तो अगर आप ये सब सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कम से कम अपने एक दो फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर करें दोस्तों, ताकि वो भी इससे बेनिफिट लें, इसे सीखें और कुछ अच्छा काम करें। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये फ्लैशिंग पूरी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मोबाइल अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, flash हो चुका है, बिल्कुल ही नया हो चुका है जिस तरह से ये आया था। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करिए। चलते हैं, चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।